अब आपको अब बबान वे मेरी जिन्दगी जंड कर रखिया भोस अधिके अब आपको ता सोता रहता है डाइड सारा मूल फराप दिया क्या सपना देज रहाता है क्या लड़की तेरी बोतल में रम ओ मेरी जंदगी में गम काहे कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं अब कब तक मेरी 3000 रुपे महीने की पेंशन पर रोटता रहेगा खुद कुछ कर ले कब करेगा यार बबबबन मजा अपने दिन समल गए आजा तो ही आजा तेरी शकल देखनी बाकी रहे गई थी अंकल सकल वकल छोड़ो और अपने बबबन का मूँ चुन मूँ वो बन जा है क्रोर पती रात में कहीं लोटरी निकलिया या खौब में कहीं बैंक लूट ली अरे नहीं अंकल अपने बबबन को काम मिल गया है अरत तुझे पता है अलमोडा वाले मामा जी ठेगेदार है पास की गौँ में उनका ठेगा चल रहा है कल से ही तु साइड पर जाएगा और बच्चे से जार रुपे मिल ले ही सेर ली तुझे मजा आगे अब तो साधियोदी करेगा भाई मजा आगे अब तो तुझे पहली बार जोब पर जाता हूँ देखता हूँ क्या होता है कहां जाना है मेडम कहां छोड़ दूँ मुझे मेरी हावेली पर जाना है अरी तो पर देखती लग रोड़ी तुझे सुना बबन आज की जॉब तेरी कैसी रही अरे यार जॉब तो मस्त रही लेकिन गान फड़ गई तो बल्ले आतवी ऐसी लॉड़ीय मिली कताई चहर उसकी आखें एकदम नसीली थी जब मैंने उसे उपर से नीचे तक देखा तो मेरी गान फड़ गई ऐसा क्या हुआ मैंने इसे देखा ये बही लड़ किये जो कल रात मेरे खाव में आई थी तेरा जल्दी कटने वाला है साले तुझे ज़्यादा मज़े आ रहा है यहां मेरी गान फड़ी पड़ी ये तू टैंसन ना ले कल चलूँगा मैं तेरे साथ है ठीक है चली कर लिमा हुँ तेरे साथ है कहां देखी थी यार यहीं तो देखी थी मैंने कल यहां तो कहीं नहीं है अरे वह आगी कर दो कर दो है कर दो कर दो कर दो कि अरे किथर गी हुआ अभी तू आया थी चल्ड उसमादर मुमने ने तरका है अधे हमीन है यहां बलि अरे त़िक अच्छो अधे क्या औरे जोडिन कि यार कर दो यहां कोई था उसने मेरी कंदे में होता है अरे तु ऐसी जोट पुड़ता रहता है कि कहा जा रहे हो मुझसे बचके को लो तुम क्या चाती हो हमसे मंजुने का नाम है मेरा और आज से कई साल पहले मेरी शादी होने वाली थी लेकिन मेरी शादी से एक दिन पहले इसी हवेली में मेरा कतल कर दिया गया था इसलिए आज तक मेरी रूप को शांती नहीं मिली मैं चाहती हूँ तू मुझसे शादी करे और मेरी आत्मा को मुप्ती दिलाए तुम मन को आज छोड़ दो और मैं तुमसे बादा करता हूँ कल मैं इसकी साथ ही तुमसे लाइक करें और शेयर करें और इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और हाँ और यह जरूर याद रखना कि चुड़ाल कैसी लगी इसको कमेंट बॉक्स में आकर जरूर बताएं लाइक कमेंट करना न भूलें